हेलो मेरे छोटे छोटे प्यारे दोस्तों, आप कहोगे सर हम इतने भी छोटे नहीं हैं, क्लास नाइन्थ में गए हैं, राइट? चलो मजाक के बाद आज मैं तो मैं हूं Shubham from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप physics, chemistry, maths, biology, social science सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी absolutely for free at LearnoHub dot com. तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं आपके ICSE class ninth math का, जो कि है Rectilinear Figures. ओके, तो इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से Rectilinear Figures क्या होते हैं, Polygons क्या होते हैं, उनकी अजीबोगरीब प्रॉपर्टीज भी समझेंगे, Examples भी देखेंगे जिनसे हमें पता चलेगा कि भाई उन चीजों को जो हम लोग ने समझा है, उन कॉन्सेप्ट्स को जो हम लोग ने समझा है उसको कैसे इस्तेमाल करें, और कुछ गिने चुने Exercise 14A के भी क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं एंड लेट्स रॉक। अब Rectilinear Figures बोलेंगे ना तो मुझे तो ऐसा लगता है कि हमारे अगल-बगल में ये भरे पड़े हुए हैं। जैसे कि अब देखो, मुझे खाना अच्छा लगता है बहुत, अलग-अलग वैरायटी का, तो खाने में भी मुझे Rectilinear Figure दिखाई दिए, तो मैंने सोचा कि आपको, आपके लिए भी लेके आया, आपको दिखाने के लिए। देखो जैसे कि यहाँ पर सैंडविच मेरा फेवरेट है, इसमें भी अगर आप ऐसे इसको कट करेंगे इस शेप में तो सबको पता है ये तो ट्रायंगल होता है, बिल्कुल ये एक Rectilinear Figure है। उसी तरीके से सपोज चलो आपको खाना पसंद नहीं है, कोई बात नहीं, घूमना फिरना पसंद होगा, हो सकता है। तो जैसे ये लोग देख रहे हैं, गड्डी के बाहर मुंडी निकाल के मस्त एकदम खुश है भाई, एकदम माउंटेन वाउंटेन पे जा रहे हैं, साथ में सब कुछ सामान विमान लेके गए हैं, वैन वीन में गए हैं, आप भी जाओगे कभी बिल्कुल। तो इनके जैसे मुंडी बाहर मत निकालना, अच्छी नहीं होती। पर बताने वाली बात यह है कि देखो भले मुझे ये पिक्चर दिख रहा है पर इसमें भी मुझे Rectilinear Figures दिख रहे हैं यार। कैसे? देखो ये, ये लोग जो टंकी के ऊपर ब्रीफ केस लेके गए, ये शेप क्या है इनका भाई, रेक्टेंगुलर शेप है, है भाई ये Rectilinear Figures. या फिर अब किसी किसी को ना खेलना कूदना बहुत पसंद होता है, तो मुझे भी एज पूछोगे तो फुटबॉल वगैरह पसंद है। फुटबॉल में भी अगर जब मैं फुटबॉल खेलने गया तो मैंने देखा कि अरे बाप रे, इसमें भी Rectilinear Figures मुझे दिख रहे हैं यार, क्या ही अजीब चीज है। कैसे? देखो यहां पर फुटबॉल में ये ऐसे, ये देखो ये शेप, इसको तो हम लोग हेक्सागन कहते हैं, आपको पता होगा तो, नहीं पता होगा तो कोई दिक्कत नहीं। ऐसा शेप दिख रहा है मुझे, ये Rectilinear Figure है। या फिर, या फिर ये देखो अलग वाला ब्लैक वाला, ये भी एक Rectilinear Figure है। तो मैंने कहा भाई साहब ये तो आपको बताना चाहिए कि भाई हम तो घिरे हुए हैं इन Rectilinear Figures से।
तो बात तो बनती है कि भाई इनको समझा जाए, इनको सीखा जाए। बिल्कुल, अब समझते हैं कि ये Rectilinear Figures होते क्या है। आप कहोगे सर आपने बस जब लगा के रखा है, बता ही नहीं रहे हो क्या होते। बताता हूं, सिंपल है, कुछ नहीं। ऐसे फिगर्स जिनको हम लोग स्ट्रेट लाइन से बनाते हैं या फिर जो स्ट्रेट लाइन से बनते हैं। जैसे कि आपको यहां पर दिख रहा है फुटबॉल के ऊपर, ये, ये जो शेप है, ये जो फिगर है, पूरी की पूरा शेप स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है। देखो straight line, straight line, straight line, straight line, straight line, straight line. उसी तरीके से ये भी बना हुआ है, उसी की तरीके से हमारा रेक्टेंगल भी स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है, या फिर कहो अपना ट्रायंगल भी स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है। तो जो शेप्स आपको दिख रहे हैं, जो भी फिगर्स आपको दिख रहे हैं, two dimensional, two dimensional, two D मतलब प्लेन, प्लेन फिगर्स की बात कर रहा हूं, प्लेन फिगर्स की, ठीक है। तो जो भी प्लेन फिगर्स ओके हमें दिख रहे हैं जो स्ट्रेट लाइन से बने हुए हैं, स्ट्रेट लाइन, वो होते हैं Rectilinear Figures. तो ऐसे टू डायमेंशनल या फिर प्लेन फिगर्स, ओके, जिनको हम लोग सपोज पेपर पे बना सकते हैं, ऐसे समझ लो, प्लेन फिगर्स, ऐसे प्लेन फिगर्स जो स्ट्रेट लाइन से बने हुए हैं वो होते हैं Rectilinear Figures. बात समझ में आ गई? चलो, तो अब Rectilinear Figures के ये Examples तो मैंने हम लोग को डेली लाइफ में बताए। अब देखो, अगर मैंने फिगर्स ड्रॉ करना शुरू किया और मैं अब ध्यान में रख रहा हूं बस मुझे प्लेन फिगर ड्रॉ करने हैं, स्ट्रेट लाइन से ही बनने चाहिए वो, तो मैंने अब ऐसा कुछ प्लेन फिगर ड्रॉ किया, ओके, या फिर ऐसा कुछ किया प्लेन फिगर जिसमें देखो स्ट्रेट लाइन ही यूज हो रही, या फिर ऐसा, या फिर ऐसा, या फिर ऐसा, तो ये सारे Rectilinear Figures ही है। समझ में आ रही है बात? ओके, अब Rectilinear Figures में जो फिगर्स होंगे वो हम लोग एकदम जोड़ सकते हैं पूरी सारे सारी सारी जो हम लोग लाइंस बना रहे स्ट्रेट लाइंस, वो जहां से शुरू कर रहे हैं हम लोग वहां से लेके कितने भी स्ट्रेट लाइंस का हम लोग फिगर बनाए वहां तक फिर से आए तो फिर वो होता है क्लोज्ड फिगर, ठीक है, जो क्लोज हुआ है, सारे सारे तरीके से बंद हुआ है, ये भी क्लोज्ड है भाई साहब, देखो सारे तरीके से बंद हुआ है। ओके, यहां से मैंने शुरू किया, स्ट्रेट लाइन से बनाते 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 गया मैं और फिर से मैं यहीं पर आ गया, तो मैंने क्लोज कर दिया फिगर को, तो क्लोज फिगर है, ये भी क्लोज फिगर है, ये भी क्लोज फिगर है। पर जरूरी नहीं कि सारे Rectilinear Figures क्लोज्ड ही हो। Okay, Rectilinear Figures open figures भी हो सकते हैं, जैसे कि ये लाइन दिख रही है आपको, कहीं पर क्लोज, मतलब यहां से आप मैंने यहां पर जोड़ दिया तो वो क्लोज हो जाएगा, नहीं जोड़ा ऐसे ही रखा तो ओपन रह गया, पर ये भी Rectilinear Figure ही है। तो बेसिकली कौन सा भी शेप जो प्लेन पर हम लोग, जो, जो प्लेन है, मतलब जो हम लोग पेपर पे बना सकते हैं, ठीक है, वो अगर स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है तो वो है Rectilinear Figures. चलो अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, Polygon को समझते हैं। अब Polygon को समझने से पहले ना इस शब्द को तोड़ते हैं, टक, पॉली और गॉन। पॉली मतलब मैनी, बहुत सारे, और गॉन मतलब एंगल्स।
ओके, ग्रीक में होता है ये शब्द Polygon. क्या ही करे भाई, हमारे लैंग्वेज में ऐसे कुछ होते ही नहीं है सब शब्द, बरोबर ना, बन जाएंगे। आप बड़े बनो, आप खोजो और हमारे लैंग्वेज में रखना, बन जाएगी बात, ठीक है। चलो फिलहाल तो Polygon पे फोकस करते हैं। तो पॉली मतलब मेनी, गॉन मतलब एंगल्स। तो इसका मतलब ये होता है कि ये, ये ऐसे फिगर्स है जिसमें बहुत सारे एंगल्स है, नाम से ये मतलब होता है। पर अगर आप नाम से समझने जाओगे तो थोड़ा सा फंसोगे, क्योंकि Rectilinear Figures इसीलिए तो हम लोग ने सीखा है Polygon को अच्छे तरीके से समझने के लिए। अब Polygon कुछ नहीं होता भाई, Polygon सिंपली होते हैं क्लोज्ड Rectilinear Figures, बस इन्हीं को कहते हैं Polygon, बाकी कुछ नहीं। तो वो सारे Rectilinear Figures जो क्लोज्ड है वो है Polygon. जैसे कि हम लोग ने देखा था यहाँ पर, ये Polygon है, ये Polygon है, ये Polygon है, ये Polygon है, करेक्ट। ये भी Polygon है, देखो स्ट्रेट लाइन से बना हुआ है, मतलब Rectilinear Figure है, प्लेन स्ट्रेट लाइन से बना हुआ Rectilinear Figure पर क्लोज्ड है तो भाई Polygon. Plane straight line figure Rectilinear Figure पर क्लोज है तो Polygon, सेम क्लोज है Polygon. समझ में आ गई बात? Closed Polygon, closed Polygon, closed Polygon. अब ये क्लोज्ड क्या है भाई? Rectilinear Figures ही है ना, जो स्ट्रेट लाइन से बने हुए प्लेन, ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो ये सारे Examples मैंने बताए, ये सारे Examples क्या है ये भाई? ये प्लेन फिगर्स है जो स्ट्रेट लाइन से बने हुए हैं और ये क्लोज्ड है, ठीक है, इन्हीं को कहते हैं हम लोग Polygon. आसान शब्दों में Polygons are closed Rectilinear Figures. अब इन Polygons जो हमारे फिगर्स है ना, इनके नंबर ऑफ साइड्स के हिसाब से हम लोग इनको अलग-अलग नाम दिए हुए हैं, ठीक है। तो जैसे कि ये पहला हमारा Polygon जो हम लोग ने लिया है यहां पर, सबको पता है, इसको कहते हैं ट्रायंगल, बरोबर। चलो मैं लिख देता हूं ट्रायंगल, ठीक है। अब देखना ये Polygon जो है इसमें तीन साइड्स हैं। अब दिमाग में थोड़ा सा बत्ती जलाओ, अगर क्लोज Rectilinear Figures की बात चल रही है तो मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की, दूसरी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की, तो मुझे अगर ये ऐसी रखूंगा मैं तो ये तो क्लोज्ड Rectilinear Figure नहीं हुआ, ये तो ओपन Rectilinear Figure हुआ। तो मुझे क्लोज करवाने के लिए कम से कम तीन स्ट्रेट लाइंस चाहिए होंगी, तभी मेरे पास एक क्लोज्ड Rectilinear Figure होगा। तो इसीलिए सबसे बेसिक Rectilinear Figure हमारा ट्रायंगल है, सबसे बेसिक है, सबसे तगड़ा भी है। ओके, देखोगे आप आगे आगे पढ़ोगे, ओके, अगर आपने इंजीनियरिंग वगैरह की तो उसमें भी आपको समझ में आ जाएगा कि क्या भाई, मतलब ट्रायंगल में ताकत होती है भाई, अच्छी खासी ताकत होती है। ओके चलो आगे बढ़ते, उसमें नहीं घुसते हम लोग। तो ये हो गई बात ट्रायंगल की, जिसमें है भाई कितने साइड्स, नंबर ऑफ साइड्स पर डिपेंड करता है ना इनका नाम। तो तीन साइड वाले Polygon को हम लोग ट्रायंगल कहते हैं। अब तीन साइड है तो ध्यान रखना इसमें जितने नंबर ऑफ साइड्स है उतने ही नंबर ऑफ एंगल्स है। तो तीन साइड्स है और तीन ही एंगल्स है, ठीक है, उसी तरीके से चार साइड्स या फिर चार स्ट्रेट लाइन से बना हुआ हमारा फिगर को हम लोग कहते हैं क्वाड्रिलैटरल। और इस चैप्टर में हम लोग इन्हीं को पढ़ेंगे, ठीक है, बाद में पढ़ेंगे। फिलहाल तो हम लोग एकदम जनरली बहुत बेसिक से जा रहे हैं और बेसिक्स हमारे एकदम तगड़े करने की कोशिश करें। तो क्वाड्रिलैटरल में देखो क्वाड फोर, तो चार साइड वाला क्वाड्रिलैटरल, देखो एक दो तीन चार, ठीक है, तो चार साइड है भाई, इसमें चार एंगल्स होते हैं। देखो एक दो तीन चार, इसमें तीन एंगल्स हैं, एक दो तीन, ठीक है, तो चार एंगल्स चार साइड्स, एक दो तीन चार, ठीक है, चार एंगल चार साइड। वैसे ये पांच साइड वाला दिख रहा है ना, इसको हम लोग पेंटागन कहते हैं। पांच पेंटा, पांच पेंटा, दिमाग में चिपक गया। तीन ट्राई, फोर क्वाड, पांच पेंटा, ठीक है, तो पांच साइड्स हैं, एंगल्स भी देखो एक दो तीन चार पांच, ठीक है, तो एक दो तीन चार पांच, पांच एंगल्स पेंटागन में। उसी तरीके से आगे बढ़ेंगे तो ये रहा हमारा छह साइड्स वाला Polygon जिसको हम लोग कहते हैं हेक्सागन, हेक्सागन, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे, सिक्स में एक्स होता है, हेक्स में भी एक्स है, खत्म, ठीक है। अब छह साइड्स है, एंगल्स कितने देखो, एक दो तीन चार पांच छह एंगल्स, तो छह एंगल्स छह साइड्स। उसी तरीके से इसको हम लोग कहते हैं हेप्टागन, क्यों? क्योंकि इसके पास हेप्ट मतलब यहां पर हम लोग ध्यान में रखेंगे सात साइड्स होते हैं। देखो एक दो तीन चार पांच छह सात साइड्स, और वैसे ही एक दो तीन चार पांच छह सात एंगल्स, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात। और ये रहा अपना और एक Polygon जिसको हम लोग कहते हैं ऑक्टागन, क्योंकि इसके पास है एट साइड्स, एट ऑक्टा, ठीक है। तो एट और ऑक्टा थोड़ा सा ए ए ऐसा आ रहा है ना, इसीलिए तो एट साइड्स होते हैं, ठीक है। अब देखो एक दो, थोड़ा अलग कलर यूज करता हूं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, और एंगल्स देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ साइड्स आठ एंगल्स, ऑक्टागन, ओके, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ साइड्स और आठ एंगल्स, दिमाग में चिपक गया, ये होता है ऑक्टागन। तो depending upon the number of sides हम लोग इनके नाम, इन Polygons के नाम अलग-अलग हम लोग ने रख दिए हुए। अब पढ़ना हमको फोकस इस पर करना है क्वाड्रिलेटरल पर, क्योंकि ट्रायंगल्स पर तो हम लोग ने बहुत कुछ फोकस कर लिया था, एकदम अच्छे से हम लोग ने ट्रायंगल्स को समझा है कुछ कुछ पिछले चैप्टर्स में ही, करेक्ट। अब इसकी बारी आ रही है, पर देखेंगे आहिस्ते आहिस्ते हम लोग कि कैसे हम लोग क्वाड्रिलेटरल तक पहुंचेंगे। पहले इनको, इन बेसिक्स को हम लोग फटाफट गो थ्रू कर लेते हैं, ओके, और अच्छे से समझ लेते हैं कि भाई Polygon क्या है, किस तरीके से होते हैं, किस टाइप के होते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं Polygon के टाइप्स पर। काफी सिंपल से है, दो टाइप है Polygon के, एक है कॉन्केव Polygons और दूसरे होते हैं कॉन्वेक्स Polygons। अब जो कॉन्केव Polygons ऐसे Polygons होते हैं जिसमें, ओके, ध्यान देना, ये जो मैंने एंगल्स बनाए हुए हैं जो अंदर है, दिख रहा है आपको, जैसे कि यहाँ पर ट्रायंगल है, इसके अंदर वाले एंगल्स बनाए, हम सभी को पता है ये Interior Angles होते हैं, बिल्कुल सही। और अगर मैं इस ट्रायंगल के साइड को एक्सटेंड करूं तो ये बन जाएगा मेरा Exterior Angle. तो अब बात यहां पर चल रही है Interior Angles की, ध्यान देना। तो जब कभी हमारे Polygon का एक भी Interior Angle 180 डिग्री से बड़ा हो, भाई साहब, जैसे कि यहां पर दिख रहा है, ये देखो फिगर के अंदर है ना, इसलिए मैंने ग्रे मार्क किया है, देखो तो ये हमारा Polygon है, क्योंकि सिंपली क्लोज्ड Rectilinear Figures है, क्लोज्ड स्ट्रेट लाइन से बना हुआ फिगर है, इसलिए Polygon. इसमें इसका Interior Angle देखो ध्यान से, ये एक Interior Angle बन गया, इसका अंदर वाला एंगल देखो, अंदर वाला एंगल बरोबर, फिगर के अंदर वाला एंगल, ये अंदर वाला एंगल 180 डिग्री से बड़ा दिख रहा है हमको, क्योंकि देखो यहां से हम लोग जाएंगे 90 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, तो इससे तो पार गया है ये, तो 180 डिग्री से बड़ा है। और जब कभी हमारे Polygon में अगर एक भी एंगल 180 डिग्री से बड़ा हो तो वो होता है कॉन्केव Polygon. और दूसरी तरफ उल्टा, जब कोई हमारे, जब हमारे कोई Polygon में, जैसे कि यहां पर ये भी Polygon ही है, क्लोज्ड Rectilinear Figure, अब जब, अब हमारे Polygon में सारे के सारे एंगल्स 180 से कम है तो हम लोग उनको कहते हैं कॉन्वेक्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखो, ये आपको 90 डिग्री दिख रहा है ऑलमोस्ट, ये थोड़ा सा 90 के आगे ऊपर दिख रहा है थोड़ा बहुत, ओके, ये तो एक्यूट एंगल है, ओके, ये, ये तो भाई ऑब्ट्यूस एंगल है। पर भले 90 डिग्री हो, एक्यूट एंगल हो या फिर ऑब्ट्यूस एंगल हो, किसी का भी मेजर 180 डिग्री से तो बड़ा होता नहीं है, करेक्ट, हमको तो पता ही है एंगल्स के बारे में। तो ये सारे एंगल्स इस Polygon के 180 डिग्री से छोटे ही है, तो इसका मतलब ये Polygon है कॉन्वेक्स Polygon. अब कभी अगर हमें Polygon के सामने कॉन्केव Polygon लिखा है या कॉन्वेक्स Polygon लिखा है, ऐसे दिया होगा तो बात समझ में आ रही है भाई कि चलो ये कॉन्केव Polygon की बात हो रही है या फिर कॉन्वेक्स Polygon की। पर अगर लिखा ही नहीं है कुछ तो अनलेस अदरवाइज स्टेटेड, तो इसका मतलब क्या है भाई, Polygon मींस कॉन्वेक्स Polygon. मतलब अगर कुछ लिखा नहीं है ना Polygon के सामने तो हम लोग मानते हैं भाई ये कॉन्वेक्स Polygon की बात चल रही है। अब कॉन्वेक्स Polygon मतलब ऐसे Polygons, फिगर याद रखना, जिसमें अब दिख रहा है आपको यहां पर, फिगर याद रखेंगे ना तो समझ में आएगा, चिपक जाएगा दिमाग में, जिसमें देखो सारे Interior Angles 180 से कम ही है, कम ही है, तो कॉन्वेक्स खत्म, ठीक है। तो अगर कुछ दिया नहीं होगा तो इसका मतलब कॉन्वेक्स Polygon बोला गया है, okay, unless otherwise stated polygon means convex polygon.
ठीक है, और कॉन्वेक्स Polygon मतलब सारे Interior Angles लेस देन 180। क्लियर हो गई बात? चलो तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, अब Polygon के Interior Angles को समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। अब ध्यान देना, जब कभी हमें Polygon दिख रहा है और हमें उसके अंदर के Interior Angles जो है इनका सम निकालना है, जितने भी Interior Angles हो, इसमें 3 है, इसमें 4 है, इसमें 6 है, तो जितने भी हो, देखो यहां पर 1 2 3 4, ओके, यहां पर देखो 1 2 3 4 5 6, ठीक है। तो कितने भी Interior Angles हो, अगर हमें इनका सम निकालना है किसी भी Polygon के Interior Angles का सम, तो हमारे पास एक ना एक बढ़िया सा फॉर्मूला है। पर उस फॉर्मूला में ना हमें एक चीज पता होनी चाहिए कि भाई Polygon कितने नंबर ऑफ साइड्स से बना हुआ है, ठीक है। तो जो भी हमारे Polygon के नंबर ऑफ साइड्स है हम लोग उसको n मानते हैं। मतलब अगर मैं ट्रायंगल की बात करूं तो इसको 3 साइड्स है, तो मेरा n बन जाएगा इसके लिए 3, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल की बात करूं तो n हो जाएगा 4 क्योंकि 4 साइड्स हैं, और यहां पर हेक्सागन की बात करूं तो n हो जाएगा 6 क्योंकि 6 साइड्स हैं। सिंपल है, बहुत सिंपल है। अब अगर मुझे सिर्फ नंबर ऑफ साइड्स पता है तो मैं किसी भी Polygon के अंदर Interior Angles जितने भी हैं उनका सम निकाल सकता हूं। कैसे? तो यहां पर मैं सिंपली लिख देता हूं, sum of Interior Angles of Polygon. Okay, क्या है? अगर n is the number of sides of Polygon, ठीक है, number of sides of Polygon, n is number of sides of Polygon, तो क्या होगा? 2n minus 4 multiplied by 90 degrees, ठीक है, यह है फॉर्मूला। चलो टेस्ट करके देखते हैं। अब तक हम लोग ने क्या पढ़ा है? Sum of measures of all angles of triangle is 180 degree, एकदम दिमाग में चिपक गया हमारे, करेक्ट। तो ये मतलब ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल, तीनों भी Interior Angles का सम है 180 डिग्री। टेस्ट करके देख सकते हैं ना हम लोग, करेक्ट। यहीं पर तो sum of Interior Angles of triangle अगर मैं कहूं, ठीक है, ये पूरा का पूरा वैसे ही ऑफ क्या है, ट्रायंगल मैं कहूं, तो इन तीनों एंगल्स का सम की बात चल रही है। कैसे होगा? Is equals to 2 into N क्या है भाई हमारा 3 है, तो 2 इंटू 3, ठीक है, 2 इंटू एन, तो एन हमारा 3 है, तो 2 into 3 minus 4 into 90 degree. Solve करेंगे तो क्या मिलेगा? 6 माइनस 4 होता है 2 इंटू 90 डिग्री, जो कि होगा 180 डिग्री। अरे बाप रे बाप, मिल गया। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं कि all measures of angles of triangle is equals to sum of all measures of angles of triangle is equals to 180 degree.
तो इस लॉजिक के आधार पर हम तो क्वाड्रिलेटरल के भी एंगल्स, मतलब Interior Angles का सम निकाल सकते हैं। बस एन के जगह पे 4 डाल दो, क्वाड्रिलेटरल का मिल जाएगा। चलो करके देखो आप खुद। ओके, अब आंसर मैं बताऊंगा आपको। चलो आप आपने किया होगा, आंसर है 360 डिग्री, सही आया होगा तो बात बन गई। सेम फॉर्मूला यूज करना है। अब इसी तरीके से आप कोई भी क्वाड्रिलेटरल उठाओ, भले हेक्सागन उठाओ, भले हेप्टागन उठाओ, ऑक्टागन उठाओ, किसी को भी उठाओ, उसके नंबर ऑफ साइड्स आपको पता है, नम सम ऑफ Interior Angles भी पता चल जाएगा। मजा आया ना? ओके, चलो इसी तरीके से अगर हम लोग Exterior Angles की बात करें Polygon की, तो मतलब क्या है, अगर सपोज मैं ये ट्रायंगल बना रहा हूं, ठीक है, तो ट्रायंगल बनाने, बनाने के टाइम पे मैंने ये साइड बनाई और फिर मैं इसी साइड को आगे एक्सटेंड कर दिया मैंने, ठीक है, फिर मैंने ये साइड बनाई यहां से, हाँ, यहां से, और फिर मैंने इसी साइड को एक्सटेंड कर दिया, और फिर मैंने ये साइड बनाई यहां तक, और फिर मैंने इसको एक्सटेंड कर दिया। तो मैं ना एक ऑर्डर में जा रहा हूं, ठीक है, क्लॉकवाइज ऑर्डर में गया मैं, ऐसे ऑर्डर में गया मैं, पहले ये बनाई, फिर ये बनाई, फिर ये बनाई, और जब मैं बना रहा हूं साइड तो मैं उसको एक्सटेंड कर रहा हूं, ठीक है, दूसरी साइड बना रहा हूं तो उसको एक्सटेंड किया, दूसरी साइड बना रहा हूं तो इसको, इसको, इसको एक्सटेंड किया। अब ये एक्सटेंड एक्सटेंड क्यों कर रहा हूं मैं भाई, क्योंकि एक्सटेंड करने के बाद ये जो एंगल बनेगा, ये जो एंगल बनेगा, ये जो एंगल बनेगा, ये है Exterior Angles. और अगर हमें किसी भी Polygon के Exterior Angles का सम जानना हो तो वो फिक्स्ड है भाई, कितना होता है, इक्वल्स टू, यहां पर दिखता हूं मैं, इक्वल्स टू 360 डिग्री, मतलब 4 राइट एंगल्स, ठीक है। तो किसी भी Polygon को पकड़ो, उसके Exterior Angles का सम होगा इक्वल्स टू 360 डिग्री। मजा आया? ओके, अब लास्ट वाली चीज, ये चीज समझेंगे तो और बढ़िया मजा आएगा। Interior Angles और Exterior Angles का रिलेशनशिप। तो at each vertex of every Polygon, कोई भी Polygon पकड़ो, उसके हर एक वर्टेक्स पर, जैसे कि ये मैंने वर्टेक्स पकड़ा, ठीक है, Exterior angle plus Interior angle is equals to 180 degree होता है। कैसे देखते हैं? तो देखो अगर मैंने इस साइड को एक्सटेंड किया, ठीक है, तो ये, ये साइड भी बनी हुई है हमारी, ये तो Interior angle हो गया। अ, ओके, अब ये जो फिगर मैंने लिया है ये है स्क्वायर, और मोस्टली हमें पता है, मतलब अगर आपको पता नहीं होगा तो मैं बता देता हूं, स्क्वायर्स के सारे एंगल्स होते हैं 90 डिग्री, इंटीरियर में जो होते हैं ना वो। तो ये Interior angle तो 90 डिग्री हो गया, बरोबर। अब बचा ये वाला एंगल, Exterior angle. तो हमें पता है कि यहां पर ये तो एक स्ट्रेट लाइन है, ये जो एंगल बन रहा है Interior Angle, ये एक एंगल है, और ये जो एंगल दूसरा बन रहा है Exterior Angle, ये दूसरा एंगल है, जो दोनों चिपके हुए हैं और उसके वजह से एक स्ट्रेट लाइन में ये फॉर्म हो रहा है, मतलब इनके एंगल्स का एक एक आर्म जोड़ के स्ट्रेट लाइन फॉर्म हो रही है। तो ये तो हो गए एंगल्स इन लीनियर पेयर, और हमें तो पता है भाई एंगल्स इन लीनियर पेयर क्या होते हैं, is equals to 180 degree. तो ये है Interior Angle और ये Exterior Angle. तो एंगल्स इन लीनियर पेयर मतलब यहाँ पर कौन से दो एंगल्स हैं, Interior Angle plus Exterior Angle, ये दोनों फॉर्म कर रहे हैं एंगल इन लीनियर पेयर ना। तो मैं लिखता हूँ Interior Angle plus Exterior Angle is equals to क्या हो गया, 180 डिग्री हो गया। बात समझ में आ गई? एंगल्स इन लीनियर पेयर मतलब यहाँ पर Interior Angle और Exterior Angle angles in linear pair form कर रहे हैं। तो मैंने एंगल्स इन लीनियर पेयर की जगह पे Interior Angle plus Exterior Angle लिख दिया, Interior Angle plus Exterior Angle, ठीक है, is equals to 180 is equals to 180। तो देखो Interior Angle plus Exterior Angle is equals to 180 degree होता है, Exterior Angle plus Interior Angle is equals to 180 degree है, उल्टा ही है पर सेम है, ठीक है। Exterior plus Interior is equals to 180, तो Exterior plus Interior is equals to 180, same ही चीज है। Interesting, मजा आया। चलो अब एक मजेदार एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं कि जो कुछ भी हम लोग ने Polygon के बारे में सीखा है उसका इस्तेमाल करके सवालों को कैसे सॉल्व किया जाए। सवाल क्या है भाई, दिया है the sum of Interior Angles of a Polygon is 5 times the sum of its Exterior Angles, ठीक है। अब बोला क्या है, find the number of sides in a Polygon. तो इस Polygon की बात चल रही है ना, जिसके बारे में हमें एक ही सेंटेंस में जो भी चीज है बता दी गई है। अब सपोज मैं ये पढ़ने के बाद हम लोग क्या है, हम लोग को समझ में आ रहा है कि कुछ Interior Angles और Exterior Angles, ओके, इनके बीच का कुछ कोरिलेशन दिया हुआ है, करेक्ट, और Interior Angles के सम का और इंटीरियर और Exterior Angles के सम के बीच में का कोरिलेशन है, सिंपली अगर बोलेंगे तो। तो मैं अगर कहूं कि भाई sum of its sum of Exterior Angle of Polygon X मान लूं मैं, ठीक है, तो मैं ऐसे लिख देता हूं sum of Exterior Angle of Polygon है एक्स, हो गए कुछ वैल्यू हमें पता नहीं। अब बोला क्या है, sum of the Interior Angles of Polygon is 5 times the sum of its Exterior Angles, ठीक है। तो अगर सम ऑफ Exterior Angle है Polygon का एक्स, तो Interior Angles उसके 5 गुना है, करेक्ट। तो Interior Angles क्या है भाई, 5x। तो सम ऑफ Interior Angles, बस एक्सटीरियर के जगह पे इंटीरियर डाल दो, क्या हो गया 5x।
अब मतलब क्या हो गया, ऐसे भी लिख सकता हूँ ना मैं कि चलो मैं पूरा लिख देता हूँ क्योंकि इसका इस्तेमाल होगा हमें, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको, देखो sum of interior angles of polygon, ठीक है, पूरा लिख दिया मैंने, is equals to five x. अब हमें तो पता है भाई कि एक्स क्या है, एक्स है sum of exterior angles of polygon, तो मैं एक्स के जगह पे बस मैंने उसको हटा दिया और एक्स के जगह पे मैं लिख रहा हूँ, ओके, मल्टीप्लिकेशन में था इसलिए मल्टीप्लिकेशन में into sum of exterior angle of polygon, ठीक है, क्लियर। अब सिंपल है, हमें Polygon के Interior Angles का कुछ अता पता नहीं है, पर ढूंढते कैसे इसका फॉर्मूला तो पता है, तो जो पता है वो लिख देते हैं। तो sum of interior angles of polygon कैसे ढूंढते हैं हम लोग, इस फॉर्मूला से, two n minus four into ninety degree, correct, is equals to five into sum of exterior angles of polygon. कौन सा भी Polygon पकड़ो उसके Exterior Angles का सम होता है थ्री सिक्सटी डिग्री, हम लोग ने पढ़ा है, ओके, फोर राइट एंगल्स अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा, बस अब सॉल्व करो तो ninety into two one eighty degree into n minus ninety four जा three sixty degree, correct, is equals to five into three sixty degree. अब बस ठीक से देखो ये तो सॉल्व हो जाएगा one eighty degree into n, okay, इसको मैं इस तरफ लिख लिया, okay, one eighty degree into n is equals to five into three sixty degree, और ये उस तरफ जाएगा तो प्लस थ्री सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। अब थ्री सिक्सटी डिग्री को अगर मैं कॉमन लूँ तो क्या होगा, बचेगा क्या, फाइव प्लस वन, तो इसका मतलब क्या होगा, six into three sixty degree, ठीक है। तो one eighty degree n is equals to six into three sixty degree, इसी को सॉल्व कर देंगे। देखो यहाँ पर क्या आएगा, हमें तो पता है सिक्स, हम लोग अगर डिवाइड करने की कोशिश करें, ओके, तो सिक्स ही छोड़ दो, वन एटी डिग्री और थ्री सिक्सटी डिग्री को ही देखो, वन एटी डिग्री का ट्वाइस होता है थर्टी सिक्स, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये वन ज़ा ये टू ज़ा, करेक्ट, तो सब कुछ हट गया, डिग्री वन एटी डिग्री कट, थ्री सिक्सटी डिग्री कट, तो सिर्फ बचा क्या है वन एन, मतलब n is equals to, correct, six into two मतलब ट्वेल्व, तो हमें एन तो मिल गया ट्वेल्व, तो एन ट्वेल्व मतलब यहाँ पर एन क्या होता है, ये sum of interior angles of polygon के फॉर्मूला में एन होता है नंबर ऑफ साइड्स, तो number of sides of a polygon is twelve, और ढूँढने के लिए बोला क्या है, find the number of sides of sides in a polygon, जो कि है ट्वेल्व। समझ में आ गई बात? तो अब Polygons को समझने में एक स्टेप आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं Regular Polygon क्या होता है। Regular Polygon मतलब बहुत सिंपल, ऐसा Polygon जिसके सारे एंगल्स और सारे साइड्स होते हैं इक्वल, बस, ठीक है। अब सारे एंगल्स मतलब भले वो Interior Angles हो वो भी इक्वल होंगे, या फिर Exterior Angles हो ये भी होंगे इक्वल। जैसे कि यहां पर मैं बना रहा हूं, देखो Exterior Angles ये, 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 ठीक है, साइड्स तो इक्वल है ही, तो ये तो समझ में आने वाली बात है। देखो सिंपल, समझ में आ गई बात। तो अब हमें पता है कि ऐसा कौन सा ट्रायंगल होता है जिसके सारे साइड्स इक्वल होते हैं और सारे Interior Angles इक्वल होते हैं, उसका नाम आप बताओ मुझे, चलो फटाफट बताओ। आई होप आपने बताया होगा, सबको पता है, equilateral triangle, correct, very good. अब जैसे कि यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल दिखाया हम लोग को, देख रहे हैं हम, देख रहे हैं हम लोग, ये भी Regular Polygon है। क्यों? देखो इसके ना सारे एंगल्स जो Interior Angles है वो सेम है। अगर हम लोग इसके Exterior Angles डेवलप करेंगे, मतलब बनाएंगे, तो भाई साहब वो भी सेम होंगे। देखो 90, 90 डिग्री, 90 डिग्री, 90 डिग्री, ठीक है, और साइड्स तो सेम ही है भाई। अब देखो ऐसा कौन सा Polygon होता है जिसके सारे साइड सेम है और ये जो Interior Angles है ये भी 90 डिग्री है, ये होता है स्क्वायर। तो सीखेंगे हम लोग आहिस्ते आहिस्ते, बस एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बताया Regular Polygon के, यहां पर एक स्क्वायर और ये इक्विलैटरल ट्रायंगल। अब जब हम लोग Regular Polygon की बात करें तो अगर हमें Regular Polygon के Interior Angle को ढूंढना है तो हम लोग ढूंढ सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस Polygon के सारे Interior Angles तो सेम होंगे, तो इसीलिए हमें आसानी होगी। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ट्रायंगल की केस कहूं, अब हमें पता है कि ट्रायंगल के Interior Angles का सम होता है 180 डिग्री। थोड़ी ही देर पहले हम लोगों ने देखा था कि sum of interior angles of any polygon having n sides, हम लोग ने ढू-, हम लोग ने उसको ढूंढने के लिए एक फॉर्मूला पढ़ा था two n minus four into ninety degree, जिसमें अगर हम लोग एन एज थ्री डालेंगे तो हमको 180 डिग्री मिल रहा था, ये भी हम लोग ने देखा था, बरोबर। तो Interior Angles का सम इन तीनों का भी है 180 डिग्री, पर ये तीनों भी एंगल्स इक्वल ही है, बरोबर ना। तो अगर मैं इसको x मानूं, इसको भी x मानना पड़ेगा और इसको भी x ही मानना पड़ेगा, क्योंकि तीनों भी एंगल्स इक्वल है। अब x plus x plus x is equals to 180 degree हो जाएगा, मतलब 3x is equals to 180 degree हो जाएगा, करेक्ट। और 3x is equals to 180 degree हुआ तो 3 यहाँ पर 60 हो जाएगा, करेक्ट। तो x is equals to 60 degree बन जाएगा। तो मतलब एक एंगल हमें 60 डिग्री मिल गया हमारे इस Regular Polygon का। तो ढूंढा कैसे मैंने, क्या करना है, फॉर्मूला याद रखने के लिए ना किसी भी एक एग्जाम्पल को अच्छे से समझ लेना। अब भले आप फॉर्मूला भूल भी जाओ, आप खुद बना लोगे। कैसे? देखो अब ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। अब खुद कैसे फॉर्मूला बनाएंगे हम लोग, क्यों? देखो x क्या है, ओके, इसी को हम लोग थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। मैंने क्या, मैंने क्या लिखा था, three x is equals to one eighty degree, बरोबर। तो मैं कैसे लिख सकता हूँ, x is equals to one eighty by three, अब देखना x है मेरा क्या, Interior angle of regular polygon, जो कि है 60 डिग्री ना, देखो करेक्ट। तो x की वैल्यू 60 डिग्री है और ये क्या है, interior angle of regular polygon. तो x है मेरा interior angle of regular polygon, जो कि इक्वल टू है, इक्वल टू है किसके साथ, 180 बाय 3 से। अब ये 180 क्या है, sum of all the interior angles of polygon, correct. Sum of all interior angles of polygon है 180 डिग्री, क्योंकि यहां पर क्या है, sum of all angles of a triangle, जो इंटीरियर वाले एंगल्स है वो, वो है 180 डिग्री। बात समझ में आ गई ना, करेक्ट। तो इसीलिए मैं यहां पर लिख सकता हूं क्या, sum of interior angles of polygon, ठीक है, डिवाइडेड बाय नीचे क्या है 3, पर 3 क्या है एक्चुअल में, यहां पर 3 साइड्स है ना हमारे इस Polygon को, तो फिर ये मैं बोल सकता हूं कि 3 को हम लोग ऐसे लिख सकते हो, number of sides of polygon, correct correct. यहां पर 3 क्या है, 3 साइड्स है ट्रायंगल के, इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं ये 3 को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं by number of sides of triangle, मतलब Polygon, तो number of sides of polygon. अब देखना number of sides of polygon क्या होता है भाई, हम लोग उसको सिंपल भाषा में n से डिनोट करते हैं। Sum of interior angles of polygon, ये हमें कैसे पता चलता है, हम लोग ने फॉर्मूला पढ़ा है, sum of interior angles of polygon हमें two n minus four into ninety degree से पता चलता है इस फॉर्मूला से। तो देखो कोई भी Regular Polygon पकड़ो, उसका अगर Interior Angle ढूंढना है तो फॉर्मूला आपके सामने मैंने बना दिया, two n minus four into ninety degree upon n, आप भी बना सकते हो। समझने वाली बात है, बस एक एग्जाम्पल उठाओ और दिमाग में उसको समझो अच्छे से, तो फॉर्मूला भूल भी गए तो भी फॉर्मूला बना सकते हो, ठीक है। मजा आया ना? चलो तो याद रखना आसान है, मतलब याद रखोगे तो फटाफट क्वेश्चन सॉल्व होंगे, अगर भूल भी गए इनकेस तो इस ट्रिक से याद मतलब आ जाएगा। मजा आया? चलो आगे बढ़ते हैं। Exterior Angle का मतलब फॉर्मूला देखते हैं। देखो वो भी आसान है, ट्रायंगल को ही पकड़ना बहुत मजेदार है। अब Regular Polygon मतलब ये मैंने Regular Polygon के एग्जांपल में इक्विलैटरल ट्रायंगल लिया है, हमने आगे भी देखा इक्विलैटरल ट्रायंगल के Interior Angles का सम होता है 60 डिग्री। बस दिमाग में एकदम चिपका के रखना, फेविकॉल के जैसे एकदम, मतलब फेविकॉल से चिपकाना, किससे भी चिपकाना पर चिपकाना। तो अगर मैं इनके Exterior Angles को बनाऊं, चलो जैसे मैं बना रहा हूं, इस ट्रायंगल को मैंने क्या किया, इस ट्रायंगल की ये साइड को मैंने एक्सटेंड कर दिया आगे, ठीक है, इस साइड को भी मैंने आगे एक्सटेंड कर दिया, इस साइड को भी मैंने आगे एक्सटेंड कर दिया। अब बने क्या मेरे Exterior Angle बने, ये देखो ये एक Exterior Angle बना, ये एक Exterior Angle बना, ये एक Exterior Angle बना, तीन Exterior Angle बन गए मेरे, बरोबर। बात समझ में आ गई। अब इसमें मुझे पता है ये देखो एंगल्स इन लीनियर पेयर है, तो ये 60 है तो ये 120 डिग्री बन जाएगा, क्योंकि टोटल 180 होना चाहिए। वैसे ये 60 है तो ये भी 120 डिग्री होना चाहिए, क्योंकि ये टोटल 180 होना चाहिए। Angles in linear pair, linear pair, देखो लीनियर पेयर वाले एंगल्स है ये।
और ये भी एंगल्स इन लीनियर पेयर, तो ये 60 है तो ये भी 120 होना चाहिए। तो मेरे Regular Polygon के Exterior Angles मुझे मिल गए 120 डिग्री, किसके? ट्रायंगल के। तो अगर मैं, अगर मैं ऐसे मानूं कि ये 120, 120, 120, ठीक है, को मैं प्लस करूं तो मुझे मिलेगा क्या? ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स होता है, 360 मिलेगा, करेक्ट। तो तीनों भी मैं मेरे Exterior Angles को इस Polygon के प्लस करूं तो 360 मिलेगा। और हमने तो पढ़ा है कि भाई कोई भी Polygon पकड़ो उसके अगर Exterior Angles का सम चाहिए तो वो 360 ही होता है, बिल्कुल। अब, अब देखना ध्यान से, यहां पर मुझे क्या मिला है, ये तीन 120 डिग्री आंसर मुझे मिल गया है हमारे ट्रायंगल के केस में। तो टोटल पूरा सम Exterior Angles का कितना होता है, 360 डिग्री। उसको अगर मैं इस ट्रायंगल के नंबर ऑफ साइड्स कितने होते हैं 3, उससे डिवाइड करूं तो क्या मुझे 120 मिलेगा? हाँ मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। देखो 360 डिवाइडेड बाय 3 120 होता है ना, 3 वन जा, ओके, मतलब क्या होगा, 3 वन जा 3, 3 टू जा 6, 12 हो गया, शून्य, तो मतलब 120 डिग्री हो गया। बात समझ में आ गई? तो चलो अब मैं इसको इरेज कर देता हूं, आंसर तो आपको पता चल गया है। अब फॉर्मूला कैसे बनेगा भाई? आप सोचोगे सर फॉर्मूला कैसे बनेगा? देखो ये 120 क्या है, Exterior angle of a Regular Polygon, मतलब ट्रायंगल, तो Exterior angle of a Regular Polygon 120, ठीक है, इज इक्वल्स टू, ठीक है, 360 डिग्री। अब देखो 360 डिग्री मतलब ये है क्या, sum of Exterior Angles of a Polygon, पूरे पूरे Polygon के सारे Exterior Angles का सम। तो मैं लिख देता हूं sum of Exterior Angles of Polygon, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या किया हम लोग ने, 3, जो कि है number of sides of this Polygon, मतलब ट्रायंगल, तो number of sides of Polygon, बरोबर। तो अब यहां पर sum of Exterior Angles of Polygon हमेशा 360 डिग्री होता है, तो मैंने 360 डिग्री लिख दिया, upon number of sides of Polygon क्या होता है, n। तो अगर किसी भी Regular Polygon का Exterior Angle ढूंढना है तो फॉर्मूला क्या बन गया हमारा, Exterior angle of a Regular Polygon is equals to 360 degree by n, n मतलब number of sides of a Polygon. मजा आया? चलो अब number of sides of Regular Polygon, अगर हमें कोई भी Regular Polygon के नंबर ऑफ साइड्स ढूंढने, कुछ नहीं, देखो यहां पर फॉर्मूला क्या था, Exterior angle of Regular Polygon is equals to 360 by n था, ठीक है। देखो Exterior angle of Regular Polygon यहां पर लिख रहा हूं मैं, Is equals to 360 by n था। अब n क्या है? Number of sides of regular polygon, बरोबर। तो अगर मैं इसको इस तरफ ले जाऊं और इसको इस तरफ ले जाऊं, नीचे आओ, तो क्या होगा? N is equals to 360 by exterior angle of regular polygon, correct correct. अब ये number of sides of regular polygon क्या है भाई? N ही तो है, विच इज इक्वल्स टू क्या अभी अभी हम लोग ने देखा, n is equals to 360 by exterior angle of regular polygon. तो वही लिख देता हूं मैं, 360 by exterior angle of regular polygon, correct. अब अगर आपको ये बहुत लंबा चौड़ा लग रहा है तो exterior angle of regular polygon को x डिग्री मान लो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये x डिग्री हो गया, ऊपर 360 डिग्री है, तो n is equals to 360 degree by x degree हो जाएगा। डन, समझ में आ गई बात? तो अगर किसी भी Regular Polygon के नंबर ऑफ साइड्स ढूँढने, number of sides of a regular polygon, तो क्या करना है, 360 डिग्री को डिवाइड करना है by exterior angle of that regular polygon. एक Exterior Angle का मेजर ढूंढना है, उससे डिवाइड करना है। समझ में आ गई बात? तो number of sides of regular polygon n जो है हमारा, उसको ढूंढना है तो 360 डिग्री को लो, डिवाइड करो by exterior angle of a regular polygon. Clear? अब एक लास्ट और सबसे इंटरेस्टिंग कोरिलेशन हम लोग देखेंगे और फिर हम लोग कुछ Examples देखना शुरू करेंगे। ओके, तो अगर मैं Regular Polygons की बात करूं, जिसके यहां पर देखो नंबर ऑफ साइड्स है भाई 3 और इसका है नंबर ऑफ साइड 4, ठीक है, देखते ही पता चल रहा है बहुत रॉकेट साइंस कुछ भी है नहीं। अब ये रेगुलर बोल रहा हूं मैं, तो ये तो इक्विलैटरल ट्रायंगल हो गया, जिसका Interior Angle का सम हो गया 60 डिग्री, 60 डिग्री, 60 डिग्री, बरोबर। और अगर मैं इसी के Exterior Angles बनाऊं तो अब आपको एकदम रट गया होगा कि भाई ये तो हो गए सर, होंगे सर 120 डिग्री, 120 डिग्री, 120 डिग्री, बरोबर। चलो अच्छी बात है, होना ही चाहिए, ठीक है। तो ये रहा 120 डिग्री, 120 डिग्री और ये भी है 120 डिग्री, ठीक है। हाँ, ये तीन साइड्स हैं, मैं थोड़ा ऊपर लिख देता हूं क्योंकि क्या है, हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। Number of sides 3, number of sides 4, बरोबर। अब ये Regular Polygon है जिसके चार साइड्स हैं, स्क्वायर है भाई, इसका हर एक Interior Angle होता है 90 डिग्री, तो 90 डिग्री के सिंबल से मैंने रिप्रेजेंट कर दिया। और अगर मैं इसके साइड्स डेवलप करूं, प्रोड्यूस करूं आगे, तो देखना इनके साइड्स प्रोड्यूस करने के बाद जो Exterior Angle बनेंगे, ये भी 90 है, ये भी 90 बनेगा, और ये भी 90 है, और ये भी 90 बनेगा, ठीक है। अब आपको एक कोरिलेशन दिख रहा है, जैसे ही हम लोग नंबर ऑफ साइड्स को बढ़ा रहे, 3 टू 4 किया हम लोग ने, ठीक है, तो मैं यहां पर लिख रहा हूं number of sides को हम लोग ने इंक्रीज किया तो क्या हुआ, तो क्या हुआ। अब दो चीजों को देखना है, एक तो Interior Angles के मेजर को क्या हुआ है और एक Exterior Angles के मेजर को क्या हुआ है। अब देखो नंबर ऑफ साइड्स बढ़ा दिया, थ्री टू फोर, थ्री से फोर, ओके, थ्री साइडेड Polygon से फोर साइडेड Polygon पे आए, Interior Angle 60 से 90 पे चला गया, मतलब Interior Angles का मेजर तो बढ़ गया। तो मैं यहां पर ऐसे लिखता हूं, Interior Angles का मेजर तो बढ़ा और Exterior Angle के मेजर को देखो, ये था 120 डिग्री थ्री साइडेड Polygon में, पर 4 में जा रहे हो तो 90 हो रहा है, तो 120 से 90 कम हुआ। अरे बाप रे, तो Exterior Angle का मेजर कम हुआ। ये कोरिलेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैसे समझेगा? ज्योमेट्री मतलब beauty lies in the eyes of beholder, जो देख पाएगा वो समझ पाएगा और समझा भी पाएगा और इस्तेमाल भी कर पाएगा। वो तो आगे की बात हो गई, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा हूं, पर सच में beauty lies in the eyes of beholder. Geometry में चीजों को जैसे जितना आप समझोगे अच्छे से उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा होगा और आपको मजा आएगा, क्योंकि और नई नई चीजें आपको रियलाइज होंगी और समझ में आएंगी, जिसका आप यूज कर सकते हो क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। चलो अब एक एग्जाम्पल देखते हैं और थोड़ा और चीजों के ऊपर ग्रास्प आ जाएगी आपको भी और समझ में भी आ जाएगा कि जो भी चीजें हम लोग ने सीखी है वो किस तरीके से हमको इस्तेमाल करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो each interior angle of a regular polygon is 160 degree. चलो ठीक है भाई, find the interior angle of another regular polygon. देखो ढूंढना क्या है वो दिमाग में चिपकाओ, interior angle of another regular polygon. अब बोला क्या है उसके बारे में, whose number of sides is two thirds the number of sides of the given polygon. ये वाला Polygon. तो हम लोग क्या करते हैं मालूम है, सिंप्लिसिटी के लिए जो हमें दिया हुआ गिवन Polygon है ना, गिवन Polygon के बारे में जो कुछ भी दिया है, हम लोग अगर इसको जी मान ले, ओके, तो गिवन Polygon को मैं अगर जी मान रहा हूं, ठीक है, और find the interior angle of another regular polygon, तो जिसका हमें Interior Angle ढूंढना है उसको मैं आर मान रहा हूं, ठीक है। अब देखो जी में each interior angle of a regular polygon जो गिवन वाला है वो है 160 डिग्री, ठीक है। तो यहां पर मैं ऐसे लिख देता हूं, Interior Angle, एक Interior Angle है 160 डिग्री। अरे भाई साहब एक Interior Angle ही 160 डिग्री है। थोड़ा अगर कोरिलेशन लगाओगे तो समझ में आएगा, ट्रायंगल में 60 डिग्री था, क्वाड्रिलेटरल में चार साइड वाले Polygon में 90 डिग्री था, भाई साहब ये तो 160 डिग्री है, मतलब नंबर ऑफ साइड्स तो ज्यादा है बहुत। समझ में आ रही बात? थोड़ा बहुत दिमाग लगा सकते हैं हम लोग, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बोला क्या है, find the interior angle of another regular polygon, इसका Interior Angle ढूंढना है, करेक्ट। अब बोला क्या है, हुज नंबर ऑफ साइड्स, तो इस अनदर Regular Polygon के, ओके, जो कि आर है, इसके नंबर ऑफ साइड्स क्या है, is equal, is मतलब इक्वल टू टू थर्ड्स, ठीक है, the number of sides ठीक है, of the given Polygon. Given Polygon तो जी है, बस कोरिलेशन बना लिया हम लोग ने। अब देखना, अगर हमें गिवन Polygon का Interior Angle पता है तो हम लोग गिवन Polygon का नंबर ऑफ साइड्स भी ढूंढ सकते हैं। और ये कोरिलेशन है किसके बीच में? Number of sides of Regular Polygon. देखो क्या बात चल रही है कि भाई दूसरे Regular Polygon के Interior Angle को ढूंढना है जिसके number of sides is two thirds the number of sides of given Polygon. तो ये तो नंबर ऑफ साइड्स की कोरिलेशन की बात चल रही है। तो ये Regular Polygon जिसका हमको Interior Angle ढूंढना है, इसके number of sides is two thirds the number of sides of the given Polygon, number of sides of given Polygon. तो ये number of sides of given Polygon हम लोग ढूंढ सकते हैं। कैसे? देखो हम लोग ने पढ़ा है Interior Angle का अता पता हो तो नंबर ऑफ साइड्स का भी अता पता लग सकता है। हम लोग Exterior Angle ढूंढेंगे तो, है ना, तो सपोज हमें पता है Interior Angle plus Exterior Angle क्या होता है, 180 डिग्री होता है। आप पूरा पूरा लिख दीजिएगा, ओके। अब हमें पता है गिवन Polygon, ओके, ये, ये लिखो आप for given Polygon G, shortcut में लिख रहा हूं मैं। Interior Angle plus Exterior Angle 160 degree, Interior Angle 160 है plus Exterior Angle is equals to 180 degree, ठीक है। Interior Angle 60 plus Exterior Angle is equals to 180 degree, तो Exterior Angle is equals to 180 minus 160, तो Exterior Angle 180 माइनस 160 होता है 20, Exterior Angle तो 20 डिग्री हो गया, करेक्ट। अब अगर हमें Exterior Angle पता चल गया है तो नंबर ऑफ साइड्स तो यूं पता चलेंगे, कैसे? Number of sides is equals to 360 degree by Exterior Angle, यही तो होता है नंबर ऑफ साइड्स। तो n, okay, for given Polygon क्या है, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं, आप फुल फॉर्म में लिखते जाओ, ठीक है। 360 degree upon Exterior Angle, correct, तो 360 डिग्री अपॉन 20 डिग्री, तो ये तो भाई कट हो जाएंगे, शून्य शून्य टू वन जा एटीन टू जा थर्टी सिक्स, करेक्ट, तो टू एटीन जा, ओके, तो ये हो गया, ये कट हो गया, 18 डिग्री हो गया। तो गिवन Polygon, सॉरी डिग्री नहीं, डिग्री तो उड़ गया दोनों तरफ से, ओके, यहां पर देखो 20 डिग्री है, डिग्री डिग्री भी गए, ठीक है, तो 18 बच गया। तो number of sides of given Polygon कितने आ गए हमको, 18, बस इसमें डाल दो two third into 18, number of sides of given Polygon 18 है, तो number of sides of given Polygon 18 into two third into two third, correct, ठीक है, is equals to, is equals to number of sides of Regular Polygon. अब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा ये भी, थ्री वन जा थ्री सिक्स जा एटीन, करेक्ट, तो यहाँ पर छह इंटू टू ट्वेल्व, Is equals to number of sides of regular polygon. अगर हमको number of sides of regular polygon मिल गए तो इसी से हम लोग इसी Regular Polygon का Interior Angle भी ढूंढ सकते हैं। कैसे? अरे भाई साहब हमको तो पता है ना कि Interior Angle of Regular Polygon का फॉर्मूला क्या होता है, इज इक्वल्स टू पूरा का पूरा sum of the interior angles of regular polygon divided by n. थोड़ी देर पहले देखा ना हम लोग ने, देखो Interior Angle of regular polygon is equals to पूरा का पूरा sum of interior angles divided by n. तो वही करना है हमको, तो यहां पर मैं वही लिख रहा हूं, पूरा का पूरा sum two n minus four into ninety degree होता है पूरा का पूरा sum two n minus four into right angles, okay, divided by n. अब इसमें एन की वैल्यू डाल दो ट्वेल्व, आंसर मिल जाएगा। तो ट्वेल्व टू जा क्या होता है twenty four, twenty four minus four होता है twenty into ninety degree upon twelve, क्या आएगा नाइन टू जा एटीन और एटीन हंड्रेड हो जाएगा डिग्रीज अपॉन ट्वेल्व। अब इसको अगर सॉल्व करोगे तो आंसर तो बनता ही है, ओके, सिक्स टू जा सिक्स थ्री जा, करेक्ट। तो थ्री हंड्रेड बाई टू क्या होता है वन फिफ्टी, तो वन फिफ्टी डिग्री है क्या भाई Interior Angle of this regular polygon जो हमको ढूंढना था। Find the interior angle of another regular polygon, क्या है भाई आंसर 150 डिग्री। मजा आया? चलो अब एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो ये रहा अपना question number 10, the difference between an exterior angle of n minus one sided regular polygon, ठीक है, and an exterior angle of n plus two sided regular polygon is 6 degree. Find the value of n. अब इतनी लंबी चौड़ी स्टेटमेंट पढ़ने के बाद दिमाग तो घूम ही जाएगा, वो समझ में ही नहीं आएगा क्या चल रहा है ये। अब देखो डिफरेंस बिटवीन बोला है ना, मतलब कुछ सब्ट्रैक्ट करना है। चलो इधर से शुरू करते हैं, डिफरेंस बिटवीन हो गया, सब्ट्रैक्शन चल रहा है किसी का ना किसी का, तो ठीक है, पर किसके बीच में भाई डिफरेंस बिटवीन किसके बीच में, okay, an exterior angle of n minus one sided regular polygon. तो Exterior Angle की बात चल रही है जो है n minus one sided regular polygon का, मतलब Exterior Angle ऐसे Regular Polygon का जिसके नंबर ऑफ साइड्स है n minus one. तो मैं लिख देता हूं Exterior Angle ऐसे Regular Polygon का जिसके साइड्स है n minus one, ठीक है, तो exterior angle of n minus one sided regular polygon, exterior angle of n minus one sided regular polygon, इस टर्म्स में मैंने इसको रिप्रेजेंट किया। अब इसके बीच में डिफरेंस है और किसके बीच में है, and an exterior angle of n plus two sided regular polygon, तो exterior angle of n plus two sided regular polygon, इसको मैंने ऐसे डिनोट कर दिया, ठीक है। इस 6 डिग्री बोला है, ओ तो 6 डिग्री है डिफरेंस। क्लियर? ओके, तो अब जब हम लोग डिफरेंस लिखेंगे तो कौन से Exterior Angle को पहले लिखे, कौन से को बाद में लिखे, क्योंकि जब हम लोग डिफरेंस लिख रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो आंसर डिग्रीज में आ रहा है जो कि पॉजिटिव है। तो मतलब हमें इतना ध्यान में रखना है कि ग्रेटर Exterior Angle पहले लिखेंगे, स्मॉलर Exterior Angle बाद में लिखेंगे, तब जाके हमको डिफरेंस जो आएगा वो पॉजिटिव में आएगा, बरोबर। पर अब इन दोनों में ग्रेटर Exterior Angle कौन सा होगा ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसके लिए ही वो कोरिलेशन समझना बहुत इंपॉर्टेंट था। क्योंकि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं n minus one में अगर मैं n को 10 लूं, सपोज एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं सिर्फ n को 10 लूं, तो 10 माइनस 1 होता है 9, तो Exterior Angle of 9 sided Polygon. वैसे ही यहां पर भी सेम मैं 10 लूंगा तो 10 प्लस होता, 10 प्लस 2 होता है 12, तो ये तो हो गया Exterior Angle of 12 sided Polygon. अब इन दो Exterior Angles में से कौन सा Exterior Angle बड़ा होगा, कौन सा छोटा होगा, ये हमें अगर पता चल गया तो हम इसको करेक्ट ऑर्डर में लगा सकते हैं। यहां पर बड़ा वाला Exterior Angle पहले, छोटा वाला बाद में, बिल्कुल। तो इन दोनों के बीच का एनालॉजी अगर पता चल गया तो इन दोनों के बीच के भी सेम ही रहेगी इसके जैसी, क्योंकि एन तो हम लोग ने सेम ही लिया है ना, बरोबर। लॉजिक समझ में आ रहा है? तो अब 9 साइडेड Polygon का Exterior Angle बड़ा होता है या 12 साइडेड Polygon का Exterior Angle बड़ा होता है, ये आपको तब पता चलेगा जब आपके दिमाग में कोरिलेशन एकदम अच्छे से समझ में आई होगी। अब कोरिलेशन में मैंने बताया क्या था, जैसे ही नंबर ऑफ साइड्स बढ़ेंगे Interior Angle का मेजर बढ़ता है। कैसे याद रखोगे, 3 साइडेड हमारा Polygon triangle, 4 sided Polygon quadrilateral, जैसे मैंने बोला था, दिमाग में एकदम चिपका के रखो। ट्रायंगल का जो हमारा Regular Polygon है, मतलब इक्विलैटरल ट्रायंगल, उसका होता है Interior Angle 60 डिग्री। क्वाड्रिलेटरल का Regular Polygon square, Interior Angle 90 degree. 3 to 4 sided हो गया तो Interior Angle 60 टू 90 बन गया, मतलब Interior Angle बढ़ गया। तो Exterior Angle का क्या होगा भाई, Exterior Angle तो हम लोग 180 माइनस Interior Angle करके ही ढूंढते हैं ना, लॉजिक है ना। तो जैसे जैसे Interior Angle बढ़ेगा Exterior Angle घटेगा, सिंपल लॉजिक है, तो वही होगा। समझ में आ गई बात? देखो यहीं पर हम लोग ने पढ़ा था, जैसे जैसे Interior Angle, जैसे जैसे नंबर ऑफ साइड्स बढ़ेंगी तो Interior Angle बढ़ेगा, Exterior Angle घटेगा। तो यहां पर भी नंबर ऑफ साइड्स बढ़ी तो Exterior Angle घटेगा, तो मतलब 9 साइडेड से 10 साइडेड Polygon पे जाएंगे, Exterior Angle और कम, 10 से 11 और कम, 11 से 12 और कम, तो 12 वाला तो छोटा होगा देन 9। तो अगर छोटा होगा तो ये तो छोटा है देन दिस, तो ये बड़ा है भाई, करेक्ट। तो बड़े वाले को अगर हम लोग पहले लिख देंगे, मतलब बड़े वाले को हमको पहले लिखना है, तो ये बड़ा वाला है, तो ई डिग्रीज मतलब Exterior Angle of n minus one sided Regular Polygon minus ये छोटा वाला है तो Exterior Angle of n plus two sided, छोटा वाला है ना तो बाद में लिखेंगे हम लोग, छोटा वाले को बाद में, तो ये छोटा वाला E degree n plus two मतलब Exterior Angle of n plus two sided Regular Polygon.
क्लियर हो गई बात? तो Exterior angle of n minus one sided regular polygon बड़ा है इसलिए पहले, minus exterior angle of n plus two regular polygon छोटा है इसलिए, देखो exterior angle of n plus two polygon छोटा है इसलिए बाद में। अब बस इसी को सॉल्व करना है। देखो अब ये तो चीज मैं हटा देता हूं, ये आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा इसीलिए। अब सिक्स डिग्री दिया हुआ है डिफरेंस और ढूंढने को बोला क्या है उसको, उसके ऊपर ध्यान दो। ढूंढने को बोला है find the value of n, तो मतलब एन तो इसमें छुपा हुआ है। देखो कैसे निकालते हैं इस एन को। सबसे पहले एन को ढूंढना है, Exterior एंगल के टर्म्स में हमें कुछ कोरिलेशन मिला है, हमें दिम-, हमारे दिमाग में एकदम, एकदम ऐसे लाइट अप होना चाहिए कि भाई हमें तो पता है number of sides of regular polygon is equals to 360 degree upon exterior angle का मेजर। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं ना, इसको ऊपर इसको नीचे, तो exterior angle is equals to 360 by, देखो exterior angle is equals to 360 by n, exterior angle is equals to 360 by n. ये भी तो फॉर्मूला है हमारा Exterior एंगल को ढूंढने का। तो इस Polygon का Exterior एंगल भी क्या होगा, 360 by number of sides of the polygon. तो 360 degree by number of sides of this polygon, जो कि क्या है n माइनस वन साइडेड है ना, तो n माइनस वन साइड्स है इसमें। समझ में आ गई बात? Minus exterior angle of n plus two sided क्या होगा, 360 by n, 360 degree by n। n क्या है, number of sides of polygon, पर यहां पर इस Regular Polygon के नंबर ऑफ साइड्स कितने हैं, n प्लस टू है, तो मैं n नहीं लिखूंगा, n प्लस टू लिखूंगा बस, इज इक्वल्स टू 6 डिग्री। अब इसको सॉल्व करेंगे तो n की तो वैल्यू मिल ही जाएगी। कैसे, 360 degree into n plus two, ठीक है, minus 360 degree into n minus one, ठीक है, upon n minus one into n plus two, ठीक है, सब कुछ सॉल्व हो गया इसका। ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया हम लोग ने और नीचे भी लिख दिया इज इक्वल्स टू 6 डिग्री। तो बस अब इसी को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तो मैं ऐसे लिख सकता हूं ना इसको, 360 डिग्री को मैं अगर कॉमन निकालूं, या फिर चलो बाद में निकालता हूं, 360 degree n plus two minus 360 degree n minus one is equals to 6 degree into ये पूरा कर दूंगा, उस तरफ लेके जा रहा हूं मैं, इस तरफ, ठीक है। तो इज इक्वल्स टू 6 डिग्री, ठीक है, into n minus one into n plus two, ठीक है। इसी को आगे बढ़ाता हूं मैं, तो अगले वाले पेज पर लेके आता हूं मैं। तो इसमें क्या करूंगा मैं, 360 डिग्री को कॉमन लूंगा, ओके, बाहर निकालूंगा, तो क्या होगा 360 डिग्री, ठीक है, बाहर निकाला इसमें से, तो अंदर का बचेगा n plus two minus n minus one, N plus two minus n minus one, ये अंदर बचेगा। उसी तरीके से यहां पर क्या था, six into n minus one into n plus two is equals to six into, sorry is equals to six degrees, sorry, तो ओ is equals to six degree n minus one n plus two. चलो इसको बाहर निकाला है मैंने, इसको सॉल्व कर लेते हैं। 360 डिग्री, अंदर वाला क्या है, n plus two minus n minus into minus plus one, ठीक है, तो माइनस एन प्लस एन गायब, तो यहाँ पर क्या होगा, is equals to six into, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, n into n n square, ठीक है, फिर ये n into two n, n into two two n होगा, पर बीच में प्लस है तो प्लस टू एन, ठीक है, माइनस एन और minus into plus minus two, ठीक है, यहाँ पर 360 डिग्री सॉल्व करेंगे तो प्लस टू, देखो ये तो गया है, plus two plus one plus three होता है, तो 360 डिग्री इंटू थ्री है, ठीक है, इज इक्वल्स टू सिक्स। अब देखना यहाँ पर n square plus two n minus n क्या होगा, माइनस करेंगे हम लोग तो वन बचेगा प्लस एन माइनस टू, इसको सॉल्व किया प्लस एन माइनस टू, ठीक है। अब कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में दिख रहा है, तो इधर इसी, इसको इधर ही खत्म कर देते, तो थ्री वन जा थ्री टू जा, ठीक है, टू वन जा, और ये होगा वन एटी, तो क्या बचा वन एटी डिग्रीज, ठीक है, कुछ नहीं बचा यहाँ पर, इज इक्वल्स टू, यहाँ पर भी कुछ नहीं बचा, सिर्फ n square plus n minus two. अगर आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करोगे, ओके, जो बन जाएगी बात, देखो क्या होगा, सिर्फ n square plus n minus two is equals to one eighty है, उल्टा लिखा मैंने सिर्फ, तो एन स्क्वायर प्लस एन यहाँ पर माइनस टू है, ये यहाँ पर आएगा माइनस वन एटी हो जाएगा, minus two minus one eighty minus one eighty two होगा, ठीक है, इस तरफ आया, उस तरफ कुछ भी नहीं बचा, जीरो। देखो n plus n square plus n, n square plus n यहाँ तक हो गया, माइनस टू, यहाँ पर minus one eighty minus one eighty two minus one eighty two, okay, is equals to शून्य, इज इक्वल्स टू शून्य। अब माइनस वन एटी टू के फैक्टर्स अगर आप निकालोगे तो कुछ ऐसे ही आएंगे ये कि टू नाइन जा वन जा, फिर से थर्टीन, ठीक है, सेवन जार नाइन्टी वन और सेवन वन जा, तो सेवन टू जा फोर्टीन और ये थर्टीन, सो फोर्टीन इंटू थर्टीन, ये फैक्टर्स बरोबर बनेंगे। देखो क्यों, 182 है, 14 इंटू 13 फैक्टर्स क्यों बनेंगे, माइनस वन एटी टू चाहिए मल्टीप्लाई करके, प्लस वन चाहिए ऐड सब्ट्रैक्ट करके, माइनस वन एटी टू मल्टीप्लाई करके प्लस वन ऐड सब्ट्रैक्ट करके, देखो यहाँ पर आ जाएगा 14 13 जा 182, दिख रहा है, ये तो फैक्टर्स है ना इसके, हम लोग ने निकाले, तो 14 इंटू 13 ही है, ठीक है, ये दो हो गए 14 इंटू 13 फैक्टर्स, तो 14 इंटू 13 182, देखो 14 इंटू 13 दो फैक्टर्स है 182 के, तो 14 into 13 182 plus into minus minus, ठीक है, फिर 14 13, तो देखो प्लस 14 माइनस 13, 14 माइनस 13 वन ही होता है, सिंपल लॉजिक है। ओके, तो माइनस करेंगे हम लोग 1, प्लस 14 माइनस 13 माइनस करेंगे 1 मिलेगा, और प्लस 1 बड़े नंबर का साइन प्लस 1। तो देखो यहाँ पर अगर मैं इसको पुट करूंगा एन स्क्वायर, ठीक है, प्लस फोर्टीन एन माइनस थर्टीन एन, ठीक है, इसके जगह पे माइनस वन एटी टू आएगा आगे, is equals to 0, common निकालेंगे n, n plus fourteen, n plus fourteen is equals to 0। देखना n square plus n into fourteen, fourteen n, fourteen n, ठीक है, बरोबर है, माइनस थर्टीन यहाँ पर लिख दूंगा तो minus thirteen n minus into plus minus one eighty two, minus one eighty two is equals to 0, ठीक है, माइनस थर्टीन एन माइनस थर्टीन एन, फिर minus one eighty two, minus one eighty two is equals to 0। तो क्या मिला हमें, एक तो हमें मिलेगा n minus thirteen is equals to 0, ठीक है, या फिर n plus fourteen is equals to 0। और अब इससे हमें क्लियर कट समझ में आएगा, यहाँ पर क्या है, n is equals to 13, correct, n minus thirteen is equals to 0 मतलब n 13 उस तरफ जाएगा तो n equals to plus 13, या फिर n equals to minus 14। अब नंबर ऑफ साइड्स नेगेटिव में कैसे होंगे, भले होंगे भी तो, तो ये तो गलत है, तो n is equals to 13 आ गया। तो बस ढूंढना था हमें n और मिल गया हमें n की वैल्यू, सिंपल था। ओके, बस यहाँ पर ये समझना था, बाकी तो सब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ही खेल है। ये लॉजिक अगर आप सही से समझोगे तो आगे बात बन जाएगी। चलो आखिरी वाला सवाल देखते हैं, बहुत मजेदार है और दिखने में जितना मुश्किल लग सकता है उतना मुश्किल है ही नहीं है। देखो बताता हूं मैं आपको, two alternate sides of a regular polygon when produced meet at right angles. तो सपोज मैं ये एक साइड ले रहा हूं, ठीक है, इसके बाद मैं ऐसी एक साइड ले रहा हूं और फिर मैं एक ऐसी और एक साइड ले रहा हूं। तो ये दो जो रेड वाली साइड्स है ये तो ऑल्टरनेट साइड्स हो गई मेरी, ठीक है। बोला क्या है, टू ऑल्टरनेट साइड्स, ये दो ऑफ अ Regular Polygon, मतलब जिनका साइज सेम है, बरोबर, सॉरी साइड्स जो है ओके, उनका जो लेंथ है वो सेम है साइड्स का, और सारे इंटीरियर और सारे Exterior एंगल सेम है। ये भूलना नहीं है, एक्सटीरियर भी एंगल सेम है, ये भूलना नहीं है, ठीक है। Interior एंगल्स ही नहीं, सिर्फ Exterior एंगल्स भी, ठीक है। तो two alternate sides of a Regular Polygon जो मैंने बनाई अभी यहां पर, when produced meet at right angles. तो मैं अगर इनको इस तरीके से प्रोड्यूस करूं, मतलब आगे उनको एक्सटेंड करूं कि ये एक दूसरे को 90 डिग्रीज पर मीट करेगी, दिखा, ऐसा इनका कहना है। तो two alternate sides of Regular Polygon ये रहे, when produced meet at right angle. देखो when produced meet at right angle, बोला क्या है, find the value of each exterior angle of a polygon. तो हर एक Exterior एंगल की वैल्यू ढूंढनी है, मतलब क्या है, आप Polygon Regular Polygon है तो सारे Exterior एंगल सेम है, मतलब सिंपली Exterior एंगल को ढूंढना है Regular Polygon का। दूसरा है number of sides in the polygon. एक बार Exterior एंगल मिल गए तो नंबर ऑफ साइड्स किस खेत की मूली है, बरोबर, हमको तो पता है उसका फॉर्मूला Exterior एंगल और नंबर ऑफ साइड्स के कोरिलेशन का। चलो, तो Exterior एंगल ढूंढना ही सरदर्द हो सकता है। क्यों? क्योंकि दिया ही कुछ ऐसी टेढ़ी चीज है ना, नंबर ऑफ ना मतलब नंबर ऑफ साइड्स दिए हुए वो तो पूछा हुआ है ना, Interior एंगल्स के बारे में कुछ आता पता है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। तो क्या करे, क्या करे, ऐसे समझ में आए, ऐसे आप परिस्थिति में आप होंगे तो जो दिया हुआ चीज है उसके ऊपर फोकस करना। हमेशा भगवान यही कहता है लाइफ में ना, प्रॉब्लम अगर दिख रही है ना तो सोल्यूशन भी कहीं ना कहीं उसी के पीछे छुपा हुआ रहता है। अगर एक दरवाजा बंद किया है ना तो दूसरे तीसरे दरवाजे खुले हुए रहते हैं, बस वही beauty lies in the eyes of beholder, वैसे ही solution also lies in the eyes of beholder. इसी तरह से यहां पर आप देखोगे, बोला तो है कि ये Regular Polygon है, पहली बात तो Exterior एंगल सेम रहेगा, मैंने बोला था। तो देखना, अगर मैं ये साइड की बात कर रहा हूं ना और मैंने इसी को एक्सटेंड किया है ऐसे आगे आगे, तो ये तो एक Exterior एंगल बन गया ना, बिल्कुल। फिर मैं इस साइड को एक्सटेंड करूंगा ऐसे आगे, तो ये भी एक Exterior एंगल बन गया, बरोबर। बात समझ में आ रही है? इस साइड को भी अगर मैं एक्सटेंड करूंगा आगे तो यहां से अगर कोई साइड बन रही है तो ये भी Exterior एंगल बनेगा। अब कहानी है, यहां पर मत जाना, यहीं तक ठीक है हम लोग। क्या है कि Exterior एंगल सेम है, तो देखो मैंने सेम टाइप का डिनोशन दे दिया, समझ में आ गई बात।
अब थोड़ा और ध्यान देना, ये दो लाइंस कैसे इंटरसेक्ट कर रही है एक दूसरे को, देखो ऐसे तरीके से। तो ये तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल हो गए दोनों, तो ये भी दोनों सेम हो गए। अरे बाप रे, अब इस ट्रायंगल के ऊपर ध्यान दो, दिखा छोटू सा ट्रायंगल, इसमें आप देख सकते हो एक एंगल 90 डिग्री है और बाकी के दूजे दो भी, दोनों भी एंगल्स एक दूसरे के साथ इक्वल है। बन गई ना बात। अब इनमें से एक दोनों भी इक्वल है, एंगल का अगर पता लग गया ये इक्वल एंगल्स कितने हैं वो तो लग ही जाएगा, अब देख के भी बता सकते हो आप। सर ट्रायंगल के तो सारे एंगल्स का मेजर 180 डिग्री होता है, एक का अगर 90 है तो बाकी के दूसरे दोनों का मिला के 90 होगा। अगर दोनों भी इक्वल एक दूसरे के साथ तो इसका मतलब दोनों का मतलब समान हिस्सा बटेगा 90 में, मतलब 45 45। तो सर ये भी 45 ये भी 45, और हमको तो ढूंढना है Exterior एंगल, ये तो होता है Exterior एंगल, तो बन गया, मिल गया 45 डिग्री Exterior एंगल। समझ में आ गई बात? ओके, लॉजिक समझ में आ गया? एक मिनट, हाँ ठीक है। तो बस इस ट्रायंगल की बात बता देता हूं मैं आपको क्या है भाई। इस ट्रायंगल में सपोज अगर मैं इनका नामकरण करूं अब ठीक से, तो लिख, लिख देते हैं हम लोग, सपोज ये है भाई हमारा ए, ओ इरेजर ही चल रहा है, पेन नहीं चल रहा है, हम्म। ये है हमारा ए, ये है हमारा बी पॉइंट, ये है हमारा सी पॉइंट। इतनी ही हमें जरूरत है। और अगर हम लोग इसको मान रहे ए सी और इसको मान रहे हम लोग, सॉरी सी नहीं ले सकते हम लोग, सी तो हो गया, डी, इसको हम लोग मान रहे डी, इसको मान रहे ई, तो हम, मैं क्या कहूंगा, side A D and side C E when produced meet at point B, ठीक है, साइड ए डी, ओके, और ये क्या है, ऑल्टरनेट साइड्स, हाँ ऑल्टरनेट साइड्स पूरा लिख लेना, ऑल्टरनेट साइड ए डी या फिर alternate sides A D and CE meet at point B. Therefore अभी हमको गिवन में ही दिया है कि जहां पर वो मीट करते हैं वहां पर राइट एंगल बनता है, तो therefore angle CBA is 90 degree, given है भाई, गिवन है बस। अब हमें पता है, हम लोग ने इसको एक्सटेंड कर दिया, हमें पता है कि angle BAC is an exterior angle of regular polygon, correct. तो एंगल BAC exterior angle है Regular Polygon का। उसी तरीके से एंगल अगर मैं इसको एफ ले लूं तो FCE ये भी Exterior एंगल है Regular Polygon का, FCE।
ठीक है, और हमें पता है ये BAC और FCE दोनों भी सेम टू सेम है, तो BAC FCE same to same है। क्यों भाई? Exterior angles of regular polygons, correct, simple. Exterior angles of regular polygons क्या होते हैं? Are equal. Shortcut में लिख दिया मैंने, आप फुल फॉर्म में लिख दो। अब मैं ऐसे लिख सकता हूं एंगल FCE, ठीक है, एंगल FCE equal है किसके साथ? एंगल BCA के साथ, इस वाले के साथ। तो FC इक्वल है एंगल BCA के साथ। कैसे भाई, मैं कैसे लिख रहा हूं? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स है ना भाई, इसीलिए। अब मैं इस ट्रायंगल को कंसीडर कर रहा हूं, सबसे मेन वाली चीज जो हमें चाहिए, इसी से हमारा आंसर बन जाएगा। तो अगले वाले इस पे जाता हूं मैं, तो जो चीज मुझे चाहिए वो मैं बस उठा लेता हूं, ठीक है। चलो, तो मैं इस ट्रायंगल को कंसीडर कर रहा हूं जिसको मैंने हाईलाइट किया है, ट्रायंगल CBA। तो इन ट्रायंगल CBA, ठीक है, अब हमको तो पता है angle BCA plus angle CBA plus angle BAC, इन तीनों एंगल्स का सम है 180 डिग्री। आप लिख सकते हो sum of measures of all angles of a triangle is 180 degree, क्यों? Sum of measures of all the interior angles of triangle is 180 degree, to be very specific. चलो, तो हमको तो पता है भाई कि CBA, ठीक है, ये देखो CBA ये है 90 डिग्री, कि CBA है 90 डिग्री। हाँ, एक बात रह गई पीछे, बस यही पर तो समझ में आ रहा था ना, अगर हम लोग इसको, इसको 1 मानेंगे, इसको अगर 1 मान रहे, इसको अगर 2 मान रहे, सीधा सीधा दिख रहा है FCE, देखो FCE इक्वल है बैक के साथ, FCE इक्वल है BCA के साथ, करेक्ट। तो मतलब बैक और BCA भी सेम सेम है, देयरफॉर बैक और BCA भी सेम सेम है। इन दो से हमें पता चला फ्रॉम 1 एंड 2, करेक्ट। अब देखना ये बैक और BCA सेम सेम है, और अगर मैं इनको x मान लूं, ठीक है, तो let angle BAC is equals to angle BCA is equals to x, या फिर छोड़ो कोई बात नहीं, हमें x की जरूरत भी नहीं है, हम लोग ना बस एक ही एंगल को सब्सटीट्यूट कर देंगे दूसरे के जगह पे तो भी काम बन जाएगा, क्योंकि हमें तो Exterior Angle ढूँढने से मतलब है। तो अगर मैं कहूँ कि भाई ये बैक और BCA दोनों भी सेम सेम है, ठीक है, देखो बैक और BCA दोनों भी सेम सेम है, तो मैं BCA के जगह पे बैक ही लिख देता हूँ। देखो BCA के जगह पे मैंने बैक लिख दिया, तो angle back plus 90 degree plus angle back क्या होगा, is equals to 180 degree. Solve करेंगे तो angle back plus angle back, दो एंगल बैक हो गए प्लस 90, तो दो एंगल बैक प्लस 90 डिग्री, ठीक है, तो दो एंगल बैक प्लस 90, ठीक है, इज इक्वल्स टू 180 डिग्री। तो दो angle back is equals to 180 minus 90 जो होगा 90, ठीक है, सॉल्व करोगे तो आ जाएगा। तो angle back is equals to 145 degree. देखो two angle back is equals to 90, two one जा फोर्टी फाइव जा, angle back is equals to 45 degree. बस तो एंगल बैक मिल गया हमें 45 डिग्री, और बैक क्या है भाई, Exterior एंगल ही तो है, करेक्ट, दिख रहा है, BAC Exterior एंगल है, तो हम लोग लिख सकते हैं देयरफॉर पहला वाला जो है Exterior एंगल कितना है of a Regular Polygon 45 degree. Clear. अब Exterior एंगल पता चल गया तो नंबर ऑफ साइड्स क्या ही चीज है। नंबर ऑफ साइड्स ढूँढने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, सिर्फ यहां पर n is equals to 360 degree, ओ डिग्री का जीरो ज्यादा बड़ा बन गया और एक्चुअल का जीरो छोटा हो गया, तो n is equals to, okay, number of sides is equals to 360 by exterior angle, तो number of sides is equal to 360 by exterior angle कितना है हमारा 45 डिग्री। सॉल्व करोगे तो n is equals to 8 ही आएगा, देख लेना, कर लेना सॉल्व। फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, ओके, और यहाँ पर फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, वन जीरो टेन, फाइव टू ज़ा टेन, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा, सॉरी नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, तो n is equals to 8। तो इसी के साथ दोस्तों हम लोग इस वीडियो के एंड पर आ गए हैं। आई होप हम लोग ने इस वीडियो में जो कुछ भी सीखा आपको बहुत मजा आया होगा मेरे साथ सीखने में, ओके। और जैसे कि आप सभी को पता है LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, bye bye and have a great day.